हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज मिसलेनियस की सेकंड क्लास होएगी, मतलब मिसलेनियस की फर्स्ट क्लास फर्स्ट ही मान लो, क्योंकि मैंने अभी तक एक ही क्वेश्चन कराया इसका। आज मैं क्वेश्चन नंबर इसका सेकंड कराने जा रहा हूँ और एक एक करके बहुत सारे क्वेश्चन हम आज कवर कर लेंगे। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, सॉरी सेकंड क्वेश्चन है, if the sum of three number in A P is twenty four and their product is four forty, find the number. भाई इस तरह के क्वेश्चन आपने टेंथ क्लास में कर रखे हैं कि जब भी तीन नंबर का, जैसे जीपी दिया हुआ था तो A upon R A A R लेते थे, उसी प्रकार से अगर आपको एपी दिया हुआ है कोई तीन टर्म, तो आप क्या करेंगे भाई, आप करेंगे ए माइनस डी ए और ए प्लस डी, इस तरीके से लेंगे। तो let the first term, सीधा let the let the A P is, A P let करो तो एपी बनेगा आपका A minus D comma A comma A plus D, ये बनेगा आपका एपी। अब क्या है, according to question the sum of A P is A minus D plus A plus A plus A D बराबर ट्वेंटी फोर। ठीक है, डी से डी कट गया, A A plus A three A twenty four, three से ट्वेंटी फोर कट जाएगा ए, तो ए की वैल्यू कितनी हो गई एट, ए की वैल्यू कितनी आ गई एट। अब क्या कह रहा है, now the product the product of A P is, ठीक है, इज क्या है भाई फोर फोर्टी, तो प्रोडक्ट करो A minus D into A into A plus D बराबर फोर फोर्टी। ए की वैल्यू है आठ, A minus D A plus D, A square minus D square बराबर फोर फोर्टी, एट से कट गया फाइव फाइव, एक ए की वैल्यू है एट का स्क्वायर माइनस डी का स्क्वायर फिफ्टी फाइव, ये हो गया सिक्सटी फोर, प्लस का फिफ्टी फाइव इधर आके माइनस और ये इधर जाके प्लस, तो ये कितना आएगा नाइन, और ये डी का स्क्वायर, स्क्वायर यहाँ जाएगा अंडर रूट नाइन, तो डी की वैल्यू आ गई plus minus three, plus minus three. Now the A P is, A P A P बनाना है जब ए एट हो और डी थ्री हो, तो एपी बनेगा A minus D A A plus D, तो क्या बनेगा भाई A minus D eight minus three eight, eight plus three, तो बनेगा कितना भाई, एट में से थ्री गया फाइव, ये एट ये इलेवन, एक एपी तो ये बन गया, एक एपी और बनेगा, एपी is जब ए एट हो लेकिन डी कितना हो माइनस थ्री, तो एपी क्या बनेगा A minus D A A plus D, A कितना एट माइनस माइनस थ्री, ये कितना एट, ये कितना ए प्लस माइनस थ्री, तो A plus three eight eight minus three eleven eight five, ये एक नई एपी। तो यानी ये दो एपी आपके सामने बच्चों तैयार होगी। ठीक है जी, तो ये दो एपी होगी, पांच आठ ग्यारह और ग्यारह आठ पांच। ठीक है, नोट करो।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री, चलिए चलो भाई करें शुरू। अब क्या है question number three. Question number three में कह रहा है N, two N and three N term of an A P is S one, S two and S three, ठीक है, respectively so that the this this. चलो जी ठीक है। Third, let the first term of A P वो है A and the common difference of A P D. Now अब क्या करेंगे बच्चों, चलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन उसने बोला है सम एस वन जो है वो सम ऑफ एन टर्म्स है, सम ऑफ एन टर्म्स, तो इसका मतलब n upon two two a plus n minus one d, ये एस वन है। Now S two sum of two n term, तो two n upon two two a plus two n minus one d, और S three sum of three n terms है, तो एस थ्री बराबर three n upon two two a plus three n minus one d, ठीक है। नाउ अब क्या है बच्चों, हाँ जी, we have to prove that, we have to prove that what S one is equal to three S two minus S one, ठीक है, सॉरी एस थ्री, ये प्रूव करना है। तो बस राइट हैंड साइड उठाओ, three S two minus S one, three S two, S two कितना है two n minus two, Two a plus two n minus one d, ठीक है, माइनस फिर क्या है एस वन, एस वन क्या है n upon two, two a plus n minus one d, ठीक है। अब प्रूफ करो भाई, क्या है भाई थ्री, ठीक है, three n by two n by two common आ गया, n by two n by two common, अंदर क्या बच गया टू, अंदर क्या बच गया two, two a plus two n minus one d, ठीक है, फिर माइनस एन बाई टू तो कॉमन आ गया, तो माइनस अंदर जाएगा, माइनस का टू ए माइनस का एन माइनस वन डी, ठीक है, तो ये बन गया थ्री एन बाई टू, अंदर मल्टीप्लाई टू टू जा फोर ए, टू इंटू में two n minus one d minus two a minus n d minus minus plus d, ठीक है, three n upon two four a plus दो दूनी चार n d minus four d minus two a minus n d plus d, ठीक है, चार ए से दो ए गया two a, four n d से ये गया थ्री एन डी, ठीक है, फोर डी से ये गया माइनस का थ्री डी, ठीक है जी। तो three n upon two two a plus, हाँ भाई क्या कॉमन आ रहा है, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ टू होगा ना, टू डी होगा ये, सॉरी टू डी होगा, तो टू डी में से डी गया, टू डी में से डी गया, डी बचेगा ना, तो क्या आएगा भाई डी कॉमन ले लो, तो थ्री एन माइनस वन और ये डी, ठीक है, ये थ्री है भाई, ठीक। तो चलो अब जरा गौर से देखो, क्या एस थ्री ऐसा दिखाई दे रहा है आपको, जल्दी देखो, three n upon two two a plus three n minus one d, और इस पूरे के बराबर क्या आ गया एस थ्री, हैंस प्रूफ्ड। करो करो बच्चों इसको, करो इसे, वीडियो पॉज करो और नोट करो। चलो अगला देखेंगे, हाँ जी, क्वेश्चन नंबर फोर्थ बच्चों आप कर सकते हैं, फिफ्थ कर सकते हैं, सिक्स्थ भी कर सकते हैं, सेवन्थ नहीं करना, एट्थ कराता हूं। चलो, the sum of sum of some terms of G P is three one five, whose first term and common ratio are five and two, find the last term. तो इसमें क्या है, ये तो बहुत आसान है। मान लीजिए कोई भी टर्म है, ठीक है, मान लीजिए कोई भी टर्म है, सॉरी बच्चों, हाँ एक मिनट देखो जरा, कह रहा the sum of some term of G P, let the let the let क्या करना है, सॉरी अरे क्या हो गया, हम्म देखो भाई अब क्या कह रहा है, सॉरी अब क्या पहले से वही कह रहा था, हाँ जी, first term first term of G P कितना भाई है हमारे पास, कितना दे रखा है five. Common ratio of G P क्या दे रखा है टू, ठीक है। Now sum of any term, sum of any term दे रखा है आपको तीन सौ पंद्रह, तो यानी कि मान के चलते हैं, अब देखो भाई कॉमन रेशो दो से बड़ा है ना, तो फॉर्मूला लगाएंगे ए आर की power n minus one upon में are minus one. पता है ना क्यों, क्योंकि आर एक से बड़ा है, आर कितना, ए कितना पांच, ये दो माइनस एक, ये दो माइनस एक, तीन सौ पंद्रह, भाई पांच टू एन माइनस वन, भाई दो में से एक गया एक रहेगा, बात ही खत्म। पांच से काटो छः तीन, टू एन माइनस एक वहां जाएगा प्लस का वन, टू एन बराबर सिक्सटी फोर। हाँ भाई क्या होता है ये टू की पावर सिक्स, बेस सेम है पावर भी सेम होगी। एन कितना आ गया सिक्स, एन कितना आ गया सिक्स। अब जब एन सिक्स आ गया तो क्या बोला उसने, क्या बोला उसने, find the last term and number of terms, तो नंबर ऑफ टर्म्स तो सिक्स आ गया और लास्ट टर्म now यानी सिक्स्थ टर्म, सिक्स्थ टर्म क्या होगा भाई ए सिक्स, ए सिक्स क्या होगा ए आर की पावर फाइव, ए कितना है फाइव, are कितना है टू की power five, five into two की पावर फाइव थर्टी टू, multiply कर दो जीरो और सोलह, तो वन सिक्सटी, कितना आ गया वन सिक्सटी, ठीक है नोट करो। मिसलेनियस।
अभी मार देते हैं। हेलो, चलो हाँ जी, अब आता है क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है।
हम्म नाइन्थ क्वेश्चन देखेंगे। The first term of a G P is one. Low ji, first term of G P one, common ratio नहीं दिया हुआ, लेट करना पड़ेगा। Let the common ratio is R. Now अब क्या बोला उसने, according to question sum of third term and fifth term is ninety. Third term और फिफ्थ टर्म का सम नाइंटी के बराबर है, तो third term A three, fifth term A five, ninety, A three A R का square, A five A R की फोर, नाइंटी। ठीक है भाई, ए कितना है one into R square, A कितना है वन, are four ninety, तो ये हो गया R four R square ninety उठा के इधर ले आओ माइनस बराबर जीरो। एक काम करो, आर स्क्वायर को एक्स लेट कर लो, तो बस आर फोर का मतलब क्या हुआ, आर स्क्वायर का स्क्वायर, ये तो हो गया एक्स, नाइन्टी बराबर जीरो, ये हो जाएगा एक्स का square plus x minus ninety बराबर जीरो। फैक्टर बनाओगे दस और नौ आएगा, प्लस का टेन एक्स माइनस का नाइन एक्स। ठीक है, एक्स कॉमन लोगे x plus ten minus nine common लोगे x plus ten, x plus ten x minus nine बराबर जीरो। हाँ जी, x plus ten बराबर जीरो, एक्स माइनस नाइन्टी बराबर जीरो, सॉरी नाइन्टी नहीं नाइन, तो ये प्लस टेन इधर आके माइनस का, ये माइनस नाइन इधर आके प्लस का। ठीक है, अब भाई x, x क्या है, आर स्क्वायर है, तो भाई ये चीज तो पॉसिबल हो ही नहीं सकती, कॉम्प्लेक्स नंबर बन जाएगा ना, तो इससे करेंगे R square under root nine, तो आएगा प्लस माइनस थ्री, तो आर की वैल्यू प्लस माइनस थ्री। अब क्या बोला उसने निकालने के लिए, जीपी, तो बस आप जीपी निकाल सकते हैं। कब, जब ए वन तो है ही, एक बार आर आपको थ्री लेना है और एक बार आर आपको माइनस थ्री लेना, जीपी बना दीजिए। चलो करो।
स्ट्रक्चर बन गया।
नहीं चल रहा, वेट कर लो। चलो बच्चों next question number ten. The sum of three number in G P is fifty six. If we subtract one, seven, twenty-one from these numbers in that order, we obtain an A P. चलो भाई देखो, इसमें भी G P के तीन टर्म्स बोलिए निकालने के लिए, लेकिन बच्चों ये ना उस टाइप का क्वेश्चन नहीं है ना, इसमें सम दिया है ना प्रोडक्ट। अगर सम और प्रोडक्ट देंगे, सम और प्रोडक्ट देंगे तब तो आपको वो वाला काम करना है, और अगर सम और प्रोडक्ट नहीं दे रखा है तो जैसे मैं करवा रहा हूं वैसे करना है। ठीक है जी। पहले तो भाई देखो, लेट कर लो, let the first term of G P, तो क्या बन जाएगा A, and the common ratio R is R. Now ठीक है भाई, now the G P is, तो जीपी क्या बनेगा बच्चों, ये बनेगा ए ए आर ए आर का स्क्वायर, ये तीन टर्म बन गई। ठीक है, now the sum of G P, G P is fifty six, तो तीनों को ऐड कर दो, A plus A R plus A R की स्क्वायर बराबर फिफ्टी सिक्स। ठीक है, अब क्या करना है, किसी एक की वैल्यू निकाल लो। मान लो आपने ए आर स्क्वायर की वैल्यू निकाल ली, ठीक है, तो क्या आ गया फिफ्टी सिक्स, ये उधर ए आर माइनस ए, ये आ गया भाई। Now according to question, according to question बोला गया है कि अगर जीपी में से, जीपी के ऑर्डर में से वन सेवन और ट्वेंटी वन माइनस करे तो एपी बन जाता है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एपी बनाओ, एपी कैसे बन रहा है भाई, एपी फर्स्ट टर्म में वन माइनस करना है, सेकंड टर्म में सेवन माइनस करना है, और थर्ड टर्म में भाई, थर्ड टर्म में क्या माइनस करना है, ट्वेंटी वन माइनस करना है। ठीक है, ट्वेंटी वन माइनस करना है, तो अब ये एपी बन जाएगा। ठीक है जी, A minus one, A R minus seven, ठीक है, ए स्क्वायर। तो चलो now अब मैंने आपको एक कंसेप्ट सिखाया था कि एपी में जब तीन टर्म दी होती हैं तो उसके फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का जो सम होता है वो बीच वाले के ट्वाइस के बराबर होता है, ठीक है। फर्स्ट वाले का और लास्ट वाले का जो सम होता है वो बीच वाले के ट्वाइस के बराबर होता है, ठीक है। तो a minus one A R square, A R square किसके बराबर है, फिफ्टी सिक्स माइनस में ए आर माइनस ए, और ये two A R minus sorry minus one twenty one भी तो है, ये two A R minus fourteen. भाई ए से ए कट गया, ठीक है, fifty six minus twenty two, ठीक है, माइनस ए आर, तो उधर जाके प्लस का बन जाएगा, माइनस का फोर्टीन इधर आके प्लस का fourteen, two A R plus में ए आर। हाँ भाई ये छप्पन और चौदह होते सत्तर, सत्तर में से बाईस गए कितने बचेंगे भाई, सत्तर में से बाईस जाएंगे तो कितने बचेंगे, जल्दी बताओ जल्दी बताओ, सही तो कर ना, ए माइनस वन, हाँ जी सेवेंटी में से सही कर रहे हैं, minus one minus twenty one. चलो भाई तो फिर कितना हो जाएगा ये, आ, ये हो जाएगा फोर्टी एट और ये थ्री ए आर, थ्री से फोर्टी एट कटेगा सिक्सटीन, ठीक है। चलो अब देखते हैं फिर क्या आता है। तो sixteen is equal to A R, किसी एक की वैल्यू निकाल लो, पुट कर दो ए, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई सिक्सटीन अपॉन में ए। तो भाई पुट, ये फर्स्ट मानेंगे, put R in equation first, तो बस ए आर की स्क्वायर बराबर fifty six minus A R minus R, तो हाँ भाई ए तो ए रहेगा, आर स्क्वायर मतलब सोलह बटा ए का स्क्वायर, ठीक है, छप्पन माइनस ए, आर की वैल्यू सोलह बटा ए, आर की वैल्यू सोलह बटा ए, ए से ए कटा, ए इंटू में सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन, ए का ए स्क्वायर छप्पन माइनस सोलह माइनस सोलह बटा ए, एक ए से एक ए कट गया, माइनस का सोलह वहां जाके क्या हो जाएगा प्लस का two fifty six upon A plus sixteen upon A बराबर फिफ्टी सिक्स में सोलह गया कितना बचेगा चालीस, कितना बचेगा चालीस। नीचे से A L C M two fifty six plus सोलह बराबर चालीस, ए उधर चला जाएगा, ये इसमें ऐड करोगे छः, कितना होगा बहत्तर, दो सौ बहत्तर और ये फोर्टी ए। भाई फोर्टी यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड करेगा, चार से कट ही जाएगा, चार से कट जाएगा ये दस, चार से कट जाएगा छः और भाई तीन आठ, पॉइंट फिर शिफ्ट हो जाएगा, तो ए बराबर और काटो इसको थर्टी फोर बाय फाइव, तो ए की वैल्यू आ गई थर्टी फोर बाय फाइव, ये ए की वैल्यू है, ठीक है। फिर आर की वैल्यू निकालनी है, पुट कर दो वहां पे, कुछ गड़बड़ नहीं हो रही है, किया तो सही है बिल्कुल भाई, पता नहीं, एक मिनट देखो मुझे ऐसा क्यों लग रहा, थोड़ा सा एक बार फिर से मैच करके देख लेते हैं पहले। तो ये क्या है भाई, ए आर का स्क्वायर बराबर छप्पन minus A R minus A. आपने यहाँ से ए की वैल्यू निकाल लो तो आर इधर आ जाएगा ना, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी सोलह बटा आर इंटू में आर स्क्वायर बराबर छप्पन माइनस ए की वैल्यू सोलह बटा आर इंटू में आर और माइनस सोलह बटा आर, आर से आर कटा, एक आर से एक आर कटा, सोलह आर बराबर छप्पन माइनस सोलह चालीस माइनस सोलह बटा आर, उठा के इधर ले आओ, सोलह आर प्लस सोलह बटा आर बराबर चालीस, सोलह कॉमन ले लो, R square plus one upon R बराबर चालीस, चार से काटोगे दस, चार से काटोगे चार, ठीक है, तो चार आर स्क्वायर प्लस चार और आर उधर जाके चालीस, सॉरी टेन are, उठा के इधर ले आओ, four r square minus ten r plus four बराबर जीरो। फोर कॉमन ले लोगे, सॉरी टू कॉमन ले लोगे तो बचेगा two r square minus five r plus two बराबर जीरो, और उधर जाके खत्म, two r square minus five r plus two बराबर जीरो, और टू टू जो होता है बच्चों फोर, तो ये बनेगा four r minus one r plus two बराबर जीरो। टू are common ले लोगे तो बचेगा टू, सॉरी बचेगा are minus two, और माइनस का वन कॉमन ले लोगे are minus two बराबर जीरो। तो आर की दो वैल्यू आएगी, एक वैल्यू आएगी are minus two और एक टू are minus one बराबर जीरो। तो are minus two को जीरो के बराबर, एक टू are minus one को जीरो के बराबर, आर बराबर टू और आर बराबर वन बाई टू, वही दो वैल्यू आ गई। अब पुट करो, put r in second, r in equation second, a बराबर सोलह बटा आर, सोलह बटा दो काटोगे आठ, तो आर बराबर आठ, ठीक है। नाउ ए बराबर सोलह बटा आर, आर की वैल्यू एक बटा दो, तो भाई पलट जाएगा, सोलह गुने में दो, ए की वैल्यू बत्तीस। तो बच्चों ये आ गई ए की वैल्यू बत्तीस, यानी जब आर वन बाय टू लोगे, जब आर वन बाय टू लोगे तो ए बत्तीस आएगा, और जब आर आप लोगे कितना, आर लोगे टू, तो ए कितना आएगा आठ। और इस तरीके से आपको वहां पे जीपी बनानी है, ठीक है। चलो ये कर लो फटाफट, नहीं क्या हो रहा आज।
वेट करो, शायद पासवर्ड चेंज हुआ।
चलो बच्चों एक लास्ट क्वेश्चन और देखो, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर मैं करवा रहा हूँ ट्वेल्व, ठीक है, फिर इलेवन अगली क्लास में देखते हैं। ट्वेल्व देखो पहले। The sum of first four term of an A P is fifty six और last four term is one one is one one two if the first term is eleven. First term first term of A P तो कितना बच्चों eleven. According to question sum of first four terms is equal to fifty six, मतलब A one plus A two plus A three plus A four बराबर फिफ्टी सिक्स, यानी कि A plus A D plus A plus में टू डी प्लस ए प्लस में थ्री डी बराबर फिफ्टी सिक्स। ए ए ए चार ए तीन दो पाँच और एक छः डी बराबर छप्पन। टू कॉमन ले लो, टू ए प्लस में थ्री डी बराबर फिफ्टी सिक्स, ठीक है। टू से फिफ्टी सिक्स कटेगा कितना आ जाएगा टू और ये एट, टू ए की वैल्यू इलेवन ट्वेंटी एट, ये आ गया बाईस ट्वेंटी एट, बाईस वहां जाके माइनस हो जाएगा, ये आ गया बच्चों सिक्स, कैंसिल आउट टू, तो डी की वैल्यू कितनी आ गई टू, डी की वैल्यू कितनी आ गई टू। Now आप क्या कह रहा है, the sum of last four terms, the sum of last four terms का सम एक सौ बारह है, तो बस बात खत्म। अरे भाई लास्ट टर्म क्या होता है ए एन, तो उससे पीछे वाला टर्म कौन होगा ए एन माइनस वन, उससे पीछे वाला कौन होगा ए एन माइनस टू, उससे पीछे वाला कौन होगा ए एन माइनस थ्री। हो गए लास्ट के चार टर्म। बस खोलो इसको, ए प्लस में हमने क्या सीखा है, जो भी नंबर का टर्म होता है उससे एक कम हो जाता है, तो एन माइनस थ्री है तो क्या हो जाएगा एन माइनस फोर डी। ये क्या है ए एन माइनस टू, तो ए प्लस में एन माइनस थ्री डी, ये एन माइनस वन है तो ए प्लस में एन माइनस टू डी, और जब ए एन होता है तो क्या आ जाता है ए प्लस में एन माइनस वन डी बराबर एक सौ बारह। हाँ जी, तो a plus a plus a चार ए प्लस डी कॉमन ले लोगे, अंदर बचेगा n minus four, n minus three, n minus two, n minus one और डी बराबर एक सौ बारह। चार गुने में ग्यारह प्लस, हाँ जी एन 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 चार एन चार तीन सात और तीन सात तीन क्या होता है दस, और डी कितना होता है दो, एक सौ बारह। भाई forty four plus four n minus ten into two one one two plus का फोर्टी फोर वहां जाके क्या हो जाएगा माइनस हम्म तो four n minus ten into में टू, हाँ भाई बारह में से चार गए आठ, दस में से तीन गया सात, और फिर दो से इसको कैंसिल करेंगे तो हो जाएगा थ्री और ये बनेगा नाइन। ठीक है, फोर एन माइनस का टेन वहां जाके क्या हो जाएगा प्लस, कुछ गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ है भाई। बारह में से दस में चार गया छः, सिक्सटी एट, दो से काटेंगे थ्री और ये फोर, अब ठीक है ना, फोर, अब ठीक है। हाँ भाई फोर, और ये माइनस का टेन इधर आके हो जाएगा प्लस का टेन, तो हो जाएगा फोर्टी फोर, और ये हो जाएगा forty four upon four cancel out eleven, तो एन बराबर कितना आ गया इलेवन। तो यानी पूरे ए पी में टर्म कितने बच्चों, इलेवन टर्म है। कितने टर्म है, इलेवन टर्म। ठीक है, चलो तो आज की क्लास यहीं खत्म। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, इसके आगे क्वेश्चन करवाऊंगा।